Hello everyone, welcome and welcome back to my channel Indian mom in USA. कैसे हो आप लोग? I hope everyone is doing good. तो आज के Vlog की शुरुआत करते हैं सैटरडे मॉर्निंग से। ब्रेकफास्ट बना रही हूँ और वेदांत ऑलरेडी चला गया है वॉलंटियरिंग के लिए। वो कुछ भी ब्रेकफास्ट करके नहीं गया है, कुछ बनाना ऐसा कुछ ही लाइट ही खा के गया है। तो हम तीनों के लिए ही बन रहा है ब्रेकफास्ट, एकदम सिंपल सा बनेगा। अभी फेनुग्रीक के लीव स्टार्ट हो गए हैं ना, तो मैं यहाँ पे पुडला बनाऊंगी। वैसे ये रेसिपी है ना बहुत ही हेल्दी भी हो जाती है, ग्लूटेन फ्री बनाना चाहो वो भी बन जाती है, ज्वार के आटे से भी बन जाती है। मैं आज बेसन और राइस के आटे से बनाऊंगी जो ट्रेडिशनली बनती है हमारे यहाँ पे। बेसिक ही मसाले किए हैं, मेथी के लीव्स डाल दिए हैं और यहाँ पे है ना थोड़ा सा मैं carrots ग्रेट करके डालूंगी। कई बार होता है ना बच्चे लोगों को थोड़ी सी मेथी कड़वी लगती है, बड़े को भी, कई लोगों को मेथी का टेस्ट इतना पसंद नहीं आता। तो क्या करना, थोड़ा सा कैरेट इस तरह से ग्रेट करके डाल दो ना, तो मेथी का फ्लेवर है ना वो थोड़ा सा स्वीट कर देगा ये कैरेट, तो अच्छा बैलेंस हो जाएगा कड़वे के साथ थोड़ा सा स्वीट। और इसे घोल के पतला सा ही घोल बनाना, पतला सा ही इसका पुडला बनाना इस तरह से। और बच्चे लोगों को Lunchbox में देने के लिए भी बहुत ईजी, मॉर्निंग टाइम में फटाफट से बन जाने वाली रेसिपी है। और बच्चे लोगों को खिलाना हो तो कुछ ट्रिक तो करनी पड़ेगी, तो फटाफट से ये बन जाएगा। तो ऊपर से क्या करना है, ऑलमोस्ट कुक हो जाए ना तब थोड़ा सा चीज़ ऊपर से डाल दो। फिर एकदम छोटे बच्चे हो तो फिर इसको क्यूब्स कट कर करके भी दे सकते हो, तो उसे सिर्फ फॉर्क से खाना ही होता है। इसमें आप चाहो तो थोड़ा सा वेजिस भी बीच में डाल सकते हो। अगर बड़े लोगों को खाना हो थोड़ा सा हेल्दियर बना के, तो थोड़े से क्यूकम्बर लेटस सब डाल दो, तो एकदम yummy सा ब्रंच भी हो जाएगा। तो बहुत मल्टीपर्पज़ क्विकली बन जाने वाला, कोई भी झंझट के बिना बन जाने वाला ये रेसिपी है। तो ब्रेकफास्ट हो गया सबका, हम तीन ही घर पे थे और हस्बैंड गए थे वेदांत को ड्रॉप करने ना, तो साथ में कॉस्को चले गए थे। तो पनीर आया कॉस्को से, मिल्क आया और ये चीज़ भी इस बार तो आई, क्योंकि अभी फॉल winter का टाइम आ रहा, winter अराउंड कॉर्नर है, फॉल का सीज़न है, तो कुछ ना कुछ चीज़ वाला ब्रेड वाला बनेगा। और ये मिक्स वेजिटेबल्स का भी एक ले आया है, तो इससे सब्जी बनाना, राइस वगैरह राइस बनाना, ऐसी चीज़ों में बहुत ईजी हो जाता है। क्रैनबेरी आई, क्रैनबेरी इसीलिए क्योंकि थोड़ा सा कभी स्वीट खाने का मन कर जाए ना तो आठ दस क्रैनबेरीज खा लो तो सब क्रेविंग्स ख़त्म हो जाती है। और एवोकेडो जो रेगुलरली आता है, एवोकेडो, ऑरेंजेस, गार्लिक और एवोकेडो ऑयल मैं आजकल यूज़ कर रही हूँ, अच्छा है रेगुलर रूटीन के यूज़ करने के लिए। ब्रेड और डोरिटोस बच्चों के लिए कुछ स्नैक्स वाले आइटम भी आई है। तो वेदांत है ना कुछ भी खा के नहीं गया है और वो आएगा ना तो हंग्री होगा, तो मैंने सोचा फटाफट से लंच बना लेते हैं, वो आएगा और तो मैं क्विकली इसे सर्व कर दूँ और उसका फेवरेट बनाऊंगी आज। तो यहाँ पे मैं methi paneer बना रही हूँ, बहुत टेस्टी लगता है, बहुत yummy. तो यहाँ पे मैंने कैश्यूज़, थोड़े से खड़े मसाले और टू मीडियम साइज़ के अनियन, साथ में गार्लिक और जिंजर, वन फोर्थ कप से थोड़ा सा आधा कप जितना पानी डाल दिया है। बस इसे हम कुक करने के लिए रख देंगे। एकदम सॉफ्ट हो जाए ना अनियन तब तक कुक करना है, इसे रोस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं। अनियन को हमें अच्छे से सॉफ्ट करना है और इसका कलर चेंज नहीं होना चाहिए, इसलिए पहले से पानी डाल दिया।
यहाँ पे फ्लेवर के लिए डाल देंगे ग्रीन चिली, इसी से स्पाइसीनेस आएगा। बस कवर करके छोड़ देंगे, बीच में थोड़ा सा देख लेना है अनियन कहीं पानी ख़त्म नहीं हो गया वही। दूसरी तरफ मेथी मैंने यहाँ पे एक कप के अराउंड ली है और ये बहुत ही कॉन्सेंट्रेटेड फ्लेवर की है। छोटी वाली मेथी होती है ना तो बहुत ज़्यादा डालेंगे ना तो कड़वा लगेगा सब्जी। अगर बड़े-बड़े पत्तों वाली हो ना तो थोड़ी सी ज़्यादा डालना चाहो तो डाल सकते हैं। थोड़ा सा घी डाल के यहाँ पे मैं इसे रोस्ट करूँगी। थोड़ी सी सूखी हो जाए ना तो फ्राई जैसा भी कर सकते हो, ज़्यादा अच्छा सा ऑयल या घी डाल के। मीनवाइल यहाँ पे चेक कर लेते हैं अनियन अभी कच्चे हैं तो मैं थोड़ा सा पानी और डालूंगी और इसे एकदम सॉफ्ट हो जाए ना तब तक इसे कुक करना है। तो मेथी कुछ इस तरह की चाहिए, एकदम ड्राई हो जानी चाहिए। आप चाहो ना तो ज़्यादा घी में भी फ्राई कर सकते हो, पर कम घी में भी हो जाता है। थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है पर अच्छा हो जाता है। इसको साइड पे कर दिया। सेम पैन में मैंने थोड़ा सा घी लिया है तो इसमें डालूंगी पनीर, थोड़ा सा टोस्ट करूँगी, ना करो कच्चा डालो तभी अच्छा लगता है। और मेरे पास मावा या क्रीम कुछ भी नहीं होता तो भी मैं यूज़ नहीं करती, रेगुलर सब्जी में बहुत हैवी नहीं डालती। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगी, एक क्रीम जैसा बना लूँगी। तो पनीर के दो तीन क्यूब्स डाले हैं, टू टेबल स्पून यहाँ पे मैं डालूंगी मिल्क पाउडर और इसमें डालूंगी मिल्क और इसका एकदम पेस्ट जैसा बना लेंगे। अराउंड वन फोर्थ कप जितना मैंने रेगुलर मिल्क डाला है। तो इस तरह से डालेंगे ना तो डाइल्यूट भी हो जाएगा, थोड़ा सा क्रीमी टेक्सचर भी आ जाएगा, फ्लेवर आ जाएगा, कलर आ जाएगा और बहुत ज़्यादा हाई कैलोरी वाला फूड नहीं होगा। और इसमें जो जो खड़ा मसाले डाले हैं ना उसको निकाल लेंगे, ठंडा होने के बाद इसकी प्योरी बना लेंगे। तो पैन लिया है, अब फाइनल सब्जी यहाँ पे कुक करेंगे। बटर और ऑयल दोनों डाला है। सीधा बटर डालेंगे तो थोड़ा सा जल जाने का चांसेस होता है। थोड़ा सा यहाँ पे मैंने जीरा डाला है, ये ऑप्शनल है, नहीं डालोगे तब भी सीधी ग्रेवी में ही अच्छा लगेगा, पर जीरा का तड़का अच्छा लगता है। स्टव एकदम लो फ्लेम पे है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं। इस स्टेज पे मैं डालूंगी किचन के रेगुलर मसाले, थोड़ा सा गरम मसाला, क्यूमिन मस-, powder, coriander powder, little bit हल्दी पाउडर डाला है, थोड़ा सा मैंने रेड चिली पाउडर डाला है। वैसे वाइट भी अच्छा लगता है पर थोड़ा सा कलर होना तो अच्छा लगता है, इसीलिए मैंने थोड़ा सा टर्मरिक पाउडर भी डाल दिया। बस अब ग्रेवी को डाल के मैं अच्छे से पकानी है। इसमें से बबल बबल्स आना स्टार्ट हो जाए, थोड़ी सी ठीक भी हो जाए, उसके बाद हम इसकी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करेंगे। पर पहले अच्छे से ग्रेवी को पकाएंगे, जितना पकाएंगे ना इतनी टेस्टी लगेगी। तो कवर करके नहीं छोड़ सकते, कवर करके छोड़ेंगे तो एकदम लो फ्लेम पे और बीच-बीच में इसे चेक करते जाइए।
तो यहाँ पे ग्रेवी एकदम अच्छे से कुक हो गई है। तो इस स्टेज पे क्या करना है, हमें डाल देना है जो मेथी हमने पका के रखी है वो। तो इतनी मेथी है ना इसमें इनफ हो गई। अ, बहुत ज़्यादा ओवर पावर कर जाए ना बाकी के टेस्ट को तभी भी अच्छा नहीं लगता। अब यहाँ पे जाएगा हमारा जो क्रीम हमने बनाया है वो। अगर रे-, रेगुलर वाला की क्रीम डाल रहे हो ना तो फिर एंड में डालना है। इस स्टेज पे क्रीम डालेंगे ना तो फट जाने के चांसेस हो, होते हैं। तो ये यहाँ पे ये कच्चा है ना पनीर, तो मैं थोड़ा सा डाल के इसको मिक्स कर लूँगी। कंसिस्टेंसी आपको पतली थोड़ी सी रखनी है या गाढ़ी रखनी है तो इस स्टेज पे आप एडजस्ट कर सकते हैं। अब ये सब पानी और सब डाला है ना तो इसे और ज़्यादा थोड़ा सा पकाएंगे ताकि ये मसाले भी अच्छे से घुल मिल जाए और अच्छे से कुक हो जाए। यहाँ पे मैं थोड़ा सा पनीर बटर मसाला आता है ना वो एक स्पून डाला है। एक्चुअली क्या हो ना, मैं देख रही थी इंडिया से पार्सल मंगाने के लिए क्या क्या चाहिए, तो ये मसाले का एक पैकेट जो पैक्ड ही था वो बच गया था, इंडिया से मैं लाई थी तो अच्छा था, मैंने स्मेल करके देख लिया तो वो डाल दिया यहाँ पे। अब जाएगा पनीर। पनीर डालने के बाद अच्छे से मिक्स करके इसे लो फ्लेम पे थोड़ी अच्छा टाइम तक लाइक पंद्रह बीस मिनट तक छोड़ देंगे। बीच बीच में मैंने मिक्स करती रही। एंड में जो सब्जी का फ्लेवर लगाना एकदम अमेजिंग, साथ में कुछ नहीं चाहिए, एक सिंपल सी रोटी मिल जाए तभी अच्छा लगता है। पर रोटी थोड़ी सी अलग तरीके से बनाएंगे, वीट से ही बनाएंगे, बहुत ज़्यादा कुछ नान ऐसा नहीं, पर कुछ ऐसा फ्लेवर चाहिए ना, तंदूर जैसा फ्लेवर आए, इस तरह की रोटी बना लेंगे। और ये सब्जी देखिए बहुत टेस्टी बनी थी, बहुत yummy. और जिन लोगों को मेथी पसंद ना आए ना उन लोगों को भी पसंद आ जाए ऐसी थी। तो यहाँ पे मैंने व्हीट का आटा लिया है वन एंड हाफ कप और हाफ कप इसमें ज्वार का आटा डाला है। थोड़ा सा बटर और किचन के रेगुलर मसाले, क्यूमिन कोरिएंडर पाउडर हो गया, लिटिल बिट हल्दी powder, salt, red chilli powder और यहाँ पे मैंने पार्सली डाली है क्योंकि मेथी तो ऑलरेडी सब्जी में आई है, तो अगेन इसमें मेथी नहीं डालूंगी, कसूरी। थोड़ा सा मैंने ऑयल भी डाला है। अब यहाँ पे अराउंड थ्री टू फोर टेबल स्पून जितना ठीक वाला दही का पार्ट यूज़ करेंगे और बाकी का यूज़ करेंगे पानी। पानी थोड़ा सा ल्यूक वार्म यूज़ करेंगे इसको आटा लगाने के लिए। बस इ-, इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेक्स भी डाल लो ना तो बहुत ही yummy लगता है, पर वीर को नहीं पसंद आएगा, बहुत स्पाइसी हो जाएगा तो मैंने नहीं डाला। बस इसका सॉफ्ट आटा लगा के, अ, छोड़ देना है। तो मैंने पहले सोचा था मैं बेकिंग सोडा नहीं यूज़ करूँगी, फिर मैंने सोचा थोड़ा सा, अ, तंदूरी, अ, रोटी के जैसा फ्लेवर देने के लिए यहाँ पे एक पिंच ही लिया है मैंने बेकिंग सोडा। थोड़ा सा इसमें पानी मिक्स करके इसमें मिक्स कर दिया है। तो बस ऊपर से थोड़ा सा कोट कर लेंगे और इसे फिफ्टीन मिनट्स तक, टेन टू फिफ्टीन मिनट्स तक, अ, छोड़ देंगे ढक के। उसके बाद इसकी रोटी बनाएंगे।
तो आटा एकदम सॉफ्ट हो गया है और कलर भी बहुत अच्छा आया है। हल्का सा इसे नीट कर लेंगे। तो सब्जी रेडी है, वेदांत भी आ गया है और एक्चुअली उसे भूख लगी थी, जैसा मैंने सोचा था ना वैसे ही, और उसे जाना भी है कहीं आफ्टर टू आवर्स। तो फटाफट से मैं रोटी बना के हम सब लोग खाना खा लेंगे, वेदांत को ड्रॉप करेंगे और फिर हम जाएंगे shopping करने। एक्चुअली आज है ना मंदिर जाना था, शक्ति मंदिर, पर वेदांत ने बोला कि उसका पहले से ही ये सब कमिटमेंट्स हैं तो वो नहीं आ पाएगा, तो मुझे सब पूरी फैमिली जाना था, तो हमने सोचा है कल जाएंगे, संडे है टुमारो। तो सिंपल से ही रोटी बनाऊंगी, पर इसका फ्लेवर एकदम जैसे, अ, तंदूर में, अ, रोस्ट किया हो ना ऐसा आया था, और साथ में हेल्दी भी हो गया। वैसे तो नान बहुत अच्छी जाती है, गार्लिक नान हो ना तो, पर मुझे आज कुछ इतना भी हैवी नहीं बनाना था। तो इसे रोस्ट करके थोड़े से कड़क होगी क्योंकि इसमें हमने ज्वार का आटा डाला है, और फिर बटर से ऊपर टोस्ट कर लेंगे। तो इतनी गर्मा गर्म सर्व करें तो इतनी टेस्टी लगी ना, सब लोगों को बहुत पसंद आई। वैसे तो रेगुलर आटा ही यूज़ किया, पर थोड़ा बहुत चेंज कर दो ना तो फिर डिफरेंस आ जाता है, तो खाना अच्छा लगता है। तो ये रही प्लेट हमारी गर्मा गर्म रोटी के साथ सब्जी, और साथ में मैंने कुछ सैलड नहीं, आज ऑरेंजेस छोटे वाले बहुत बचे थे तो मैंने सबको एक बाउल भर भर के ऑरेंजेस दे दिए कट करके। और उसके बाद किचन थोड़ा बहुत क्लीन किया और फटाफट से हम लोग रेडी हो गए। दो तीन स्टोर्स जाना है, पहले वेदांत को भी ड्रॉप करना है। और बाहर देखिए वेदर कुछ ज़्यादा ही क्लियर क्लियर लग रहा था, ऐसा लग रहा था ना सब कुछ वाइप कर दिया हो, कोई ग्लास हो और ग्लास तो एकदम परफेक्ट क्लीन कर लिया, इतना क्लियर वेदर लग रहा था। थोड़ी सी गर्मी लग रही है नून के टाइम में, मॉर्निंग टाइम में तो वेदर बहुत ही ब्यूटीफुल रहता है। तो Halloween भी आ रहा है, Halloween और दिवाली इस टाइम साथ में ही है, तो वीर को Halloween Halloween के लिए कुछ कॉस्ट्यूम चाहिए था, तो वो लेने जा रहे हैं, कुछ अपनी पसंद का लाएगा। वैसे वीर को थोड़ा सा हेल्थ लाइक बोलो ना कोल्ड जैसा थोड़ा थोड़ा फील होने लग गया है। सुबह से ही थोड़ा सा ऐसा था, पर दिन जैसे ही चढ़ने लगा ना तब से उसका रनी नोज और कफिंग सब स्टार्ट हो गया है। तो सीज़न चेंज होती है ना तो बहुत सारी ये इतनी छोटी छोटी ट्रबल स्टार्ट हो जाती है, और वीर थोड़ा सा सेंसिटिव भी ज़्यादा है, ऐसी चीज़ों बहुत जल्दी ये कैच करके ले आता है, किसी को भी हुई हो ना तो वो वायरस कैच करके ले ही आता है। तो वेदांत को कर दिया है ड्रॉप, तो अपोजिट डायरेक्शन में था ना, तो आधा घंटा उधर जाने में आधा घंटा आने में लग गया, तो पूरा वन आवर लग गया। तो वीर अभी से ही बोर हो गया। एक्चुअली उसको उसका भाई उसके साथ चाहिए था shopping करने के लिए, पर आज हो नहीं पाया। वो यहाँ पे आता तो फिर कल हमें shopping करने आना पड़ता, और कल मुझे जाना है शक्ति मंदिर, नवरात्रि चल रहा है तो। और यहाँ पे सब स्टोर से बस एक तरफ से जो निकल निकल के चलते चलते शॉप shopping करते जाओ।
Here's my baby. Come on, faster.
और देखो ये पूरा यहाँ पे आके भाई चाहिए, और फिर थोड़ी सी हेल्थ भी अच्छी ना हो ना तो फिर बच्चे लोग थोड़ा बहुत तो परेशान करते ही हैं।
તારું gift પાઈ તારું gift પાઈ What about us?
B.
Minion.
Minion. Which one? Here, this one?
Oh, this is the best one, I think.
That's normal minion.
Babe. Niche, here, what?
Normal minion. Which which one normal?
Uh, this red shirt.
Yeah, yeah, we will check.
We know, no need to check shirt.
Oh yeah, age. It's by age, right?
Yeah, approximately, yeah.
That's it, balloon.
Any other accessories?
Uh,
Babe, this.
No, you cannot take it to school. Look,
Boys kind of
No, no, not for buy.
let, let's buy this for buy.
age.
Look, e. तो वीर को चाहिए था मिनियन का कॉस्ट्यूम और आ, अभी बहुत दिन बाकी है ना तो उसे मिल गया। हस, जो shopping किया था हस्बैंड रखने गए हैं कार में और हम नेक्स्ट डोर जो स्टोर मिला यहाँ पे आकर यहाँ से भी एक दो चीज़ें बाय बाय की है और हस्बैंड अगेन चले हैं कार में रखने के, वो बोल रहे हैं मैं कार में रख के आऊँ। तो नेक्स्ट स्टोर में जाएंगे, उसके बाद नेक्स्ट स्टोर में जाएंगे और यहीं से वीर को बिल्कुल भी बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। उसको मन कर रहा था अभी ये घर चला जाए या फिर साथ में भाई हो। और आ गए यहाँ पे तो बास्केट्स इतनी अच्छी थी ना, मुझे तो देख के ही मन कर जाता है। इस तरह की जो बास्केट्स होती है ना वो मेरी बहुत ही पसंद की है। तो मैंने सोचा ये एक दो मुझे पसंद आई, पर क्या हुआ ना कि इसके साथ में पैर में कोई भी नहीं था, डिफरेंट थी और इस तरह का था। तो फिर मैंने सोचा एक दो बास्केट लेना थोड़ी सी सेम हो तभी मैं लूँगी। तो वहाँ से दो तीन चीज़ें ली और उसके बाद हम वॉलमार्ट आ गए। वीर के फ्रेंड का बर्थडे आ रहा है दिस वीक, तो उसे जाना है। तो फिर यहाँ पे आके एनर्जी आ गई वीर में भी और shopping के साथ साथ में थोड़ा सा एक्स्ट्रा जो भी बाई करना था वो भी बाई कर लिया। और इस बार मैं हेयर कलर भी लाई हूँ मेरे लिए, मैं देखती हूँ, एक दो बार मैंने ट्राई किया है, अभी मैं देखती हूँ अच्छा लगा ना तो फिर मैं शेयर करूँगी कौन सा वाला लाई हूँ। थोड़े थोड़े से वाइट दिख रहे हैं ना आगे वाले, यहाँ पे दोनों साइड क्राउन्स के, तो उस साइड में अब थोड़े थोड़े वाइट होना स्टार्ट हो गए हैं। तो ये कलर वाला बहुत ही प्रॉब्लम है। देखिए मुझे मेहंदी से क्या होता है ना, बहुत ज़्यादा हेडेक होता है, तो मैं मेहंदी नहीं लगा सकती और मेहंदी से रेड भी हो जाएगा शायद। और आज एकदम गर्म-गर्म हो गया था, दिन के टाइम में इतनी गर्मी लग रही थी ना, लग ही नहीं रहा था कि फॉल की सीज़न है। और ट्रैफिक भी पूरा था, ऐसा लग रहा था वीकेंड हो तो वीकेंड में ही बहुत सारा ट्रैफिक, वीकडेज में भी सेम ही प्रॉब्लम होता है। तो और वहाँ से कुछ नहीं लाई, सिर्फ ये बास्केट लाई। मैंने सोचा मैं इसमें अनियन और, अ, अनियन और पटेटोज़, टमाटो बोल रही हूँ, पटेटोज़ और अनियन को इसमें कुछ रख के स्टोर करूँगी और इसे बंद भी कर सकते हैं तो बाहर से इतने ज़्यादा दिखेंगे भी नहीं। पता नहीं किस तरह से वर्क करेगा, अभी तो मैं लाई हूँ, बहुत ज़्यादा प्राइस में नहीं, थोड़ी सी चीप ही थी। और वीर ने अपनी फ्रेंड के लिए एक लिया तो फिर अपने लिए भी एक लेगो का ले लिया। और माइकल्स में मुझे ये थोड़े से फ्लावर्स अच्छे दिख गए तो पसंद आ गए तो मैंने सोचा ले आते हैं। रग भी दिखी पर घर आके ऐसा लग रहा है ना कि रग घर के जो चीज़ें हैं उसके साथ में मैच नहीं हो रही है, तो एक बार मैं डाल के देख लूँगी, अगर पसंद नहीं आए तो फिर जाएगी रिटर्न में। और वॉलमार्ट से तो रेगुलर हमारा आता ही है। वॉलमार्ट की स्पिनच है ना मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आती है। कॉस्को की इतनी फ्रेश, इतनी अच्छी नहीं होती, समटाइम्स बहुत ही ख़राब होती है। और ये क्यूकम्बर और इस बार में मैं ये भी लाई हूँ सालसा सॉस। पहले हम बहुत खाते थे, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, बहुत चटपटा लगता है ये।
What about the mask?
Okay, looks look good.
Here.
Oops, I think you need little bigger size, Ikra. What do you say?
No, no. I, I for uh, with the with the mask.
Let me see. Let me. <laughs> Looks good. Nice.
Bob.
<laughs> This crown is for me.
Wait, wait. Wait, wait. Point camera this way again.
Queen of India here. और घर आके एक आज जो खाना एकदम सिंपल बनेगा तो घर आके सब चीज़ें चेक कर ली और वीर ने भी कॉस्ट्यूम चेक कर लिया। अब लग रहा है कि थोड़ा सा छोटा है पर देखते हैं क्या कर सकते हैं आगे, दूसरा ले आएंगे और ये रिटर्न कर देंगे शायद। Queen of India. और वीर के साथ हमारी मस्ती पूरी टाइम चालू रहती है। वीर को बहुत मज़ा आता है ऐसी चीज़ें करने में।
Don't show it in
हाँ, queen, queen, king, king of where? Where, huh, Veer? King of where?
House.
House?
Yeah.
King of the house?
Or King of
King of the house. <laughs> Daddy is king of the house. और आज है ना shopping की, उसमें वेदांत के लिए बहुत सारी चीज़ें लाए हैं, उसमें से वो पसंद करेगा, उसको साइज़ चेक करेगा, नहीं पसंद आएगा वो कल जाएगा रिटर्न में। वो अभी तक घर नहीं आया था, अराउंड 9:30 के टाइम पे पीएम हो गया था घर आते आते। तो आज तो मैंने फ्रीज़ कर क्लीन कर लिया, वेदांत घर पे नहीं आया तब तक कुछ करने का काम था नहीं, सोने भी नहीं जा सकती थी, तो फ्रीज़ क्लीन किया और ये बहुत सारी ग्रेप्स मिली तो मैंने सोचा इसको हम ड्राई कर लेते हैं, किशमिश बन जाएगी। बच्चे लोग बड़े हो जाते हैं ना तो पेरेंट्स का यही काम होता है कि बच्चों की राह देखो। तो मुझे कई बार बहुत ऐसा फील होता है कि लाइफ थोड़ी सी बदल रही है अभी, बच्चे बड़े हो रहे हैं तो लाइफ थोड़ी सी चेंज हो ही जाती है। और इस बार ना हम लोग नवरात्रि में भी गरबा गाने कहीं नहीं गए, बच्चे लोगों को बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है और बहुत बोर हो जाते हैं और वीर को तो बिल्कुल पसंद नहीं आता, तो फिर हम लोगों ने सोचा मंदिर दर्शन ही करके आ जाएंगे। तो Vlog को भी यहीं ख़त्म करते हैं। पसंद आए तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगले Vlog में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।